Hi everyone, welcome to my channel Spurs Study and friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ best alternative for saying good night because अब daily routine में सिफ good night use करते हैं but आज के वीडियो को देखने बाद आपको पता चलेगा और पांच तरीके जिससे आप कह सकते हैं good night So friends, दो five options are sleep tight, night night sleep tight, don't let the bed bugs bite यह एक rhyme है जो बच्चों के लिए यूज किया जाता है आप sweet dreams भी यूज कर सकते हैं night night sleepy head भी यूज कर सकते हैं and sleep as snug as a bug in a rug यह भी एक rhyme है जो आप बच्चों के लिए यूज कर सकते हैं So friends, a second और फफथ। बच्चों के लिए हैं बाकि आप किसी के लिए भी उस कर सकते हैं दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सक्षिन में जबूर बताएं और करें चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब थैंक यू